हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Sangeeta and welcome to my YouTube channel cook with Sangeeta. अक्सर शादियों में हमने अमचूर की चटनी तो बहुत खाई है, लेकिन आज हम उस चटनी को घर में बनाएंगे और उसे देख के आप भी कहेंगे अरे वाह, इस चटनी को बनाना इतना आसान था। तो चलिए शुरू करते हैं।
इसके लिए मैंने यहाँ पे चार बड़े चम्मच अमचूर पाउडर लिया है, जिसे मैंगो पाउडर भी बोलते हैं। तो चार चम्मच यहाँ पे अमचूर पाउडर लिया है और चार चम्मच यहाँ पे गुड़ लिया है। गुड़ को आप थोड़ा बहुत ज़्यादा भी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक फ्राई पैन रख दिया है और फ्राई पैन में हम यहाँ पे डेढ़ ग्लास पानी लेंगे। डेढ़ ग्लास पानी में ही हम चार चम्मच अमचूर पाउडर का यूज़ करेंगे। तो जैसे ही पानी यहाँ पे गर्म हो जाएगा, मैं यहाँ पे अमचूर पाउडर को मिक्स कर दूँगी। तो देखिए पानी में हल्का सा उबाल आने लगा है। तो अब हम यहाँ पे अमचूर पाउडर को मिक्स कर देंगे। तो अमचूर पाउडर डालने के बाद हमें इसे चम्मच से कंटिन्यूसली मिलाना है, अदरवाइज़ इसमें लम्स फॉर्म हो जाएंगे। इसमें लगभग दो से तीन मिनट लगते हैं। तो अमचूर पाउडर है पानी में अच्छे से डिसॉल्व हो चुका है। तो देखिए अब हम इसमें एक उबाल आने लग देंगे। जैसे ही उबाल आ जाएगा तो अमचूर पाउडर है वो पकने लग जाएगा। तो हमारा देखिए एक उबाल आ चुका है। इसके बाद हम इसमें गुड़ ऐड कर देंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे गुड़ लिया है और मैंने इसे यहाँ पे ऐड कर दिया है। तो गुड़ और अमचूर को हमें अच्छे से मिक्स करना है और इसे तब तक मिक्स करना है जब तक कि गुड़ है वो अच्छे से मेल्ट ना हो जाए। तो देखिए Amchoor chutney बनाना बहुत ही इजी होता है। बस इसके लिए हमारे पास दो या तीन इंग्रेडिएंट की ज़रूरत होती है और उन्हें मिक्स करना होता है। तो देखिए पानी में और में हमने अमचूर पाउडर और गुड़ को मिक्स कर रखा है। अब हम इसे धीरे धीरे अच्छे से पकने देंगे। जैसे ही इसमें उबाल आने लग जाएगा और इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी थिक हो जाएगी तो हमारी चटनी रेडी हो जाएगी। इसके लिए अगर आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा थिक हो गई है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने बिल्कुल परफेक्ट कॉम्बिनेशन लिया हुआ है। तो देखिए जो चटनी है वो अच्छे से पक रही है। देखिए जो शादी वाली चटनी होती है ना, उसमें खजूर और किशमिश भी डले होते हैं। तो मैंने यहाँ पे दो खजूर लिए हैं और आठ किशमिश लिए हैं। मैंने खजूर को कट कर रखा था और इस चटनी में हम डाल देंगे। अब क्या होगा कि जैसे जैसे इसमें बॉईल आएगा ना, तो जो खजूर है ना वो भी थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पे आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर लिया है। भुने जीरे पाउडर से इसका टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आ जाता है। अब यहाँ पे मैंने एक चम्मच काला नमक लिया है और यहाँ पे मैंने आधा चम्मच गरम मसाला का यूज़ करा है। अब यहाँ पे हम आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर यूज़ करेंगे। तो देखिए मसाले हमें यही यूज़ करने हैं। इससे क्या होगा, जो खट्टा मीठा जो टेस्ट होता है ना वो सौंठ का, वो इसमें आ जाता है। अब इसे पाँच मिनट के लिए बॉईल कर देंगे और जैसे ही ये अच्छे से बॉईल हो जाएगी, थिक कंसिस्टेंसी इसकी हो जाएगी, हम गैस की फ्लेम को स्विच ऑफ कर देंगे। तो देखिए Halwai वाली जो चटनी होती है ना, उसका कलर थोड़ा सा अलग होता है, तो वो हमेशा रेड और ऑरेंज कलर यूज़ करते हैं। तो मैंने यहाँ एक चुटकी रेड ऑरेंज कलर यूज़ करा है। ये आपको किसी भी लोकल कन्फेक्शनरी की शॉप से आसानी से मिल जाएगा।
अब हम इसमें एक उबाल आने देंगे। तो कलर डालना कम्प्लीटली ऑप्शनल है, अगर आप कलर नहीं डालना चाहते तो आप बेशक मत डालिए, लेकिन हलवाई है वो यही कलर यूज़ करते हैं। तो जैसे ही एक उबाल आ जाएगा हम गैस की फ्लेम को स्विच ऑफ कर देंगे। तो देखिए एकदम थिक कंसिस्टेंसी में तैयार हो गई है। तो ये ठंडा होने के बाद और भी थोड़ा थिक हो जाती है। तो इसे हम ठंडा होने देंगे और किसी भी एयर टाइट कंटेनर में बंद करके महीनों तक स्टोर कर सकते हैं। इसकी शेल्फ लाइफ कई महीने तक रहती है। तो आप इसे ज़्यादा क्वांटिटी में भी बना के एयर टाइट कंटेनर में डाल के फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं।
तो चलिए आप भी मेरी इस रेसिपी को ट्राई करिए और मुझे कमेंट बॉक्स में फीडबैक देना ना भूलें कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी हो। और प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching. Bye bye.